So hello everyone, welcome back to the channel, welcome back to another video. And guys finally आज हम चलाने वाले Gixxer SF 250 and this is right now my favourite quarter litre motorcycle. एक टाइम था जब तक मेरी favourite quarter litre motorcycle CBR 250R थी, बट अभी वो बाइक जो है डिसकंटिन्यू हो चुकी है। BS6 में वो बाइक फिर से लॉन्च नहीं हुई। But right now this bike जो अपने सामने खड़ी है, this is the quarter litre beast and mid range, top end, low end, हर जगह ये बाइक जो है लिटरली किल करती है। एंड अभी हम लोग पहले इस बाइक को थोड़ा सा राइड करेंगे, फिर बाइक को चलाने के बाद मैं आप लोग बताता हूँ इसमें क्या क्या आपको मिलता है, क्या क्या नहीं मिलता। एंड अभी इस वक्त यानी 2024 में भी क्यों gixxer 250 SF आपको लेनी चाहिए, because देखो इस बाइक को ना एक्चुअली उतना ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं मिला है, यानी अपडेट इन the sense यहाँ पे देख सकते हो अभी इसमें आपको कनेक्टिविटी मिलता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपको मिलता है। So that's a good thing, but design language wise उतना कुछ यहाँ पे चेंज नहीं है, जैसी थी वैसी है। एंड पहले इसको थोड़ा सा राइड करते हैं एंड वॉक अराउंड आपको मैं थोड़ा सा बाद में देता हूँ। बाय the way engine मैं आप लोगों को पहले बता दूँ कि इसमें 250 cc की या 249 cc की ऑयल कूल्ड इंजन आपको मिलती है। एंड यहाँ पे आपको एक रेडिएटर मिलता है, that is for oil cooling. And yes, इसमें आपको लिक्विड कूलिंग नहीं मिलता। 250 cc की इंजन है बट लिक्विड कूलिंग नहीं है। But basically this is a low compression engine and उतनी ज़्यादा हाई कंप्रेशन नहीं है लगे अपने KTM से and other bike. And also ये जो बाइक है this is यानी जो इंजन है इस बाइक की, that is SOHC engine. So बाकी बाइकों में जैसे कि आपको DOHC engine मिलता है वैसा नहीं है। So yes, very traditional engine. बाकी थोड़ा सा इसको ऑन करते हैं, देखते हैं कैसा इसका क्लस्टर है। सो कुछ ऐसा डिजिटल क्लस्टर आपको मिल जाता है एंड यहाँ पे गो लिख के आ रहा है। क्लस्टर थोड़ा सा I think change किया है, पहले जो पुरानी वाली जिक्सर थी उसमें नेगेटिव डिस्प्ले आती थी, अभी ये देख सकते हो काफ़ी अपडेटेड है। एंड ऑल्सो अभी आपको इसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाता है। बाकी पॉस्चर की बात करें तो पॉस्चर देखो बिल्कुल भी अपराइट नहीं है, but it's very comfortable. And इस पर यानी gixxer 250 SF में ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बनाया था, वहाँ पे मैंने आप लोग कहा था कि ये बाइक जो है सिटी विटी में चलाने के लिए काफ़ी बढ़िया है। एंड ऑलमोस्ट 800 मिलीमीटर की आपको सीट हाइट मिलती है एंड 165 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। So that's a good thing. बाकी आप अगर इसको ऐसे स्टार्ट करोगे तो स्टार्ट नहीं होती, अभी आपको इसमें ऐसे क्लच से स्टार्ट करना पड़ता है, यानी अगर गाड़ी आपकी न्यूट्रल में भी है तो भी आपको क्लच पकड़ के स्टार्ट करना पड़ता। सो अभी इसमें भी ऐसा सिस्टम कर दिया है, जहाँ तक मुझे याद है पहले ऐसा नहीं था। बाकी मैं जिक्सर एक्चुअली बहुत दिन से चलाया नहीं हूँ तो मुझे याद नहीं आ रहा। बाकी अभी इसको थोड़ा सा राइड करते हैं एंड बताते हैं कि कैसा है कैसा नहीं है बाइक। सो वन पे डालते हैं। ओहो, initial man, initial and low end of this motorcycle is such a gem. And initial में ये बाइक मतलब लेके भागती है। Just see, It has a good initial torque and power जो है काफ़ी बढ़िया बिल्डअप होती है एंड काफ़ी स्मूथली पावर आती है। बाइक की पॉस्चर जो है वो उतनी ज़्यादा एग्रेसिव नहीं है, बाइक की posture is comfortable and to be very honest ये जो सस्पेंशन है ये बेशक इसमें टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलता है बट आपको थोड़ा बहुत फीडबैक आ जाता है। देखो bike to be very honest ज़्यादा अनकंफर्टेबल नहीं है, थोड़ी सी अपराइट साइड में है बट बिल्कुल भी अपराइट नहीं है। It's little more upright than a KTM RC but little less than some sports tourer motorcycle. And थोड़ी सी कमिटेड मैं इसको इसलिए बोल रहा हूँ कि इसकी फुटपेग का जो पोजीशन है वो थोड़ी सी अग्रेसिव है। हालांकि जो इसकी क्या बोलेंगे हैंडल बार्स है वो काफ़ी ऊपर है, सो हैंडल बार्स का कोई दिक्कत नहीं है। Handle bars are very upright and brakes are good, brakes are good, suspension are good and suspension जो उतना ज़्यादा डाइव नहीं मारती है। सो अगर मैं इसमें हार्ड ब्रेकिंग करूँ तो सस्पेंशन उतना ज़्यादा डाइव नहीं मारती है एंड थोड़ा सा मुझे क्या बोलूँ फीडबैक आ रहा है जो कि अच्छा है। एक्चुअली स्पोर्ट्स बाइक्स में थोड़ा सा फीडबैक आना ज़रूरी है, वरना बाइक जो है थोड़ा सा अनसेटल हो जाएगा हाई स्पीड में। काफ़ी सारे आपने ड्रैग रेसेस देखे होंगे एंड ये बाइक ऑलमोस्ट 150 अप जाती है। इससे पहले जो बाइक ड्रैग रेस की बादशाह थी that was CBR 250R, अभी ये बाइक है। ये बाइक यार लो एंड इसका जितना अच्छा है टॉप एंड उससे भी बढ़िया है, मिड रेंज भी अच्छा है। मतलब इतना परफेक्ट इंजन बनाया सुजुकी ने। सुजुकी यार इंजन अच्छा बनाता है, सुजुकी होंडा इंजन अच्छा बनाता है। बाय the way ये जो बाइक हम चला रहे हैं this is the grey one and यानी मैट ग्रे या मैट ब्लैक भी बोल सकते हो, थोड़ा सा ग्रे टच है एंड दूर से देखने में मुझे ग्रे लग रहा था बट ये एक्चुअली ब्लैक है, मैट ब्लैक। एंड यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग दिखाते हैं दिखने में बाइक ओवरऑल कैसी लग रही है। एंड वॉक अराउंड मैंने स्टार्टिंग में आप लोग को दिया नहीं एंड इसका थोड़ा सा एग्जॉस्ट नोट भी आप लोग को सुना देते हैं। बाकी देखो उतना वॉक अराउंड देने का तो कुछ है नहीं, बाइक जैसी थी वैसी ही है, मतलब दिखने में ऑलमोस्ट वही सेम डिज़ाइन वही सेम सब कुछ। यहाँ पे LED आपको मिल जाता है, यहाँ पे हेलोजन मिल जाता है। एंड मेरे एक दोस्त ने खरीदी थी gixxer SF 250, उसने ये चेंज करके LED करवाई थी एंड उसमें काफ़ी बढ़िया थ्रो आ रहा था, यानी जो ब्राइटनेस है उसका काफ़ी बढ़िया आ रहा था। एंड इनबिल्ट हैजर्ड्स आपको नहीं मिलते बट अभी आपको ब्लूटूथ कनेक्शन मिलता है, so that's a good thing. बाकी स्विच गियर की क्वालिटी डिसेंट है, उतना ज़्यादा प्रीमियम भी नहीं है, उतना ज़्यादा ख़राब भी नहीं है and fit and finish is okay. And 250 cc की जैसे कि मैंने कहा आप लोग को single cylinder oil cool engine मिलती है एंड यहाँ पे कोई फिन्स वगैरह नहीं मिलता, so this is just oil cooled not air plus oil cooled. बाकी कोई स्विचेबल ABS वगैरह आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता, so you are getting dual channel ABS। Front पे आप लोग को बाइब्री के कैलिपर्स मिलते हैं, पीछे भी बाइब्री के कैलिपर्स ही मिलते हैं। एंड टायर सेक्शन की अगर मैं बात करूँ, सामने आप थिंक आपको 110 मिलता है, जैसे अपने KTM की है ना वैसी सेम है। और टायर सेक्शन यानी 110/70 R17, यहाँ पे आप लोग को 17 इंच के व्हील्स मिलते हैं। एंड यहाँ पे भी देख सकते हो MRF के रेवजी टायर्स मिलते हैं। एंड यहाँ पीछे भी MRF रेवजी 150/60 होना चाहिए इसका, जहाँ तक मुझे लगता है। सो येस यहाँ पे देख सकते हो 150/60 R17। सो आगे पीछे आप लोग को 17 इंच के टायर्स मिल जाते हैं। बाकी ये जो इंजन है ये ऑलमोस्ट 26 PS की पावर प्रोड्यूस करती है, 26 या 26.5 एंड ऑलमोस्ट 22 या 22.2 PS सॉरी PS बोल रहा हूँ, 22.2 Nm की टॉर्क प्रोड्यूस करती है। एंड एग्जैक्ट फिगर्स मैं आपको नीचे दे दूंगा। यहाँ पे देखो लिखा भी हुआ है 249 centimetre cube, that means is 249 cc engine. Walk around देखो देने का उतना कुछ है नहीं, बाकी 12 लीटर की आपको टंकी मिलती है। माइलेज ठीक ठाक ही है एंड माइलेज कंप्लीटली आपके राइडिंग स्टाइल पर डिपेंड करेगा। बाकी मिरर्स are okay यार, मिरर्स यार मुझे उतने कुछ सही नहीं लगते इसके। एंड एक चीज़ लोग कंप्लेन करते हैं कि इसमें जो ये वाइज़र है ना, ये थोड़ा ऊंचा होना चाहिए था, बट मैं आप लोगों को एक स्टोरी शेयर करता हूँ। जैसे कि आप लोगों को मालूम है ये बाइक बहुत दिन से है, ऑल्सो मेरे एक दोस्त के पास है। एंड हम लोगों ने उसमें क्या करवाया था, यहाँ पे एक बबल वाइज़र लगाया था बड़ा सा, एंड लगाते ही सबसे पहला जो चीज़ हुआ ये देख सकते हो, यहाँ पे लग के वो वाइज़र ऊपर से टूट गई, नया नया वाइज़र। सो that's why अगर आप लोग gixxer 250 SF लेते हो ना, तो वाइज़र अगर आप डबल बबल वाइज़र ऐसा कुछ लगाते हो तो इस चीज़ का ध्यान रखना, because हमने जब लगवाया था तो ये चीज़ में लग के वो वाइज़र जो है टूट के मतलब पहला दिन ही नुकसान हो गया। So that was a failed modification. And by the way मैंने आप लोगों को इसका एग्जॉस्ट सुनाना भूल गया, सो थोड़ा सा इसका एग्जॉस्ट सुनाते हैं एंड यहाँ से निकलते हैं। सो बाइक अपनी न्यूट्रल में है, जैसे कि मैंने कहा क्लच पकड़ के इसको स्टार्ट करना पड़ता है। सो यस, बाइक कुछ ऐसा साउंड करती है एंड देखो उतना ज़्यादा लाउड नहीं है, उतना ज़्यादा क्या बोलेंगे, ना ही बेस है ना ही कुछ ज़्यादा अलग सा बात है इसमें। एक बहुत ही स्मूथ एंड रिफाइंड साउंड आता है। सो जिन लोगों को ज़्यादा अटेंशन की ज़रूरत नहीं है उन लोगों के लिए एकदम परफेक्ट है। काफ़ी स्मूथ फील होती है बाइक राइड करने में एंड बाइक की साउंड भी काफ़ी बढ़िया है। बाकी सस्पेंशन यहाँ पे देख सकते हो ख़राब रास्तों में थोड़ा सा मुझे फीडबैक यानी थोड़ा सा झटके नीचे से दे रहा है, but that's okay because this is a sports motorcycle and उतना झटका एक्सपेक्टेड है इससे। टेलीस्कोपिक सस्पेंशन आपको मिल जाता है बेशक, बट उतने ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है। पहले शायद से ये थोड़े से सॉफ्ट आते थे मुझे जहाँ तक याद है, because अब यहाँ पे थोड़ा सा इसका ब्रेकिंग करते हैं, उतना ज़्यादा डाइव नहीं है। लास्ट टाइम जब मैंने इसको चलाया था, लास्ट टाइम जब मैंने इस पर एग्रेसिवली ब्रेक्स अप्लाई किए थे तो उसमें एक डाइव था। पीछे का साइड से ABS on नहीं था, मीटर कनेक्टेड नहीं है तो ऑब्वियसली इसका ABS connect नहीं है, सो that's why पीछे का टायर थोड़ा स्किट हुआ, बट ब्रेक की बाइट जो है वो काफ़ी बढ़िया है। एंड वापस एक बार अप्लाई करते हैं। सी नॉर्मली अगर आप ब्रेकिंग करते हो तो गाड़ी आराम से रुक जाएगी। एंड पहले जो जिक्सर थी ना यानी जो SF 250 उसमें एक फ्रंट सस्पेंशन में एक नोज ड्राइव मिलता था, वो अभी मुझे नहीं मिल रहा। So that's a good thing. Suzuki वालों ने ये एक अच्छा चीज़ किया, because hardware component से मुझे इसकी थोड़ी सी शिकायत थी, ब्रेक्स एंड जो सस्पेंशन है उससे, सो वो अभी थोड़ा बेहतर कर दिया है। So that's a good thing. बाकी इस बाइक में हीटिंग इशू नहीं है एंड उसके लिए मुझे इसको थोड़ी देर चलाने की ज़रूरत नहीं, ऑलरेडी अपने किसी दोस्त के पास है, अपने किसी भाई के पास है ये बाइक, सो मुझे पता है। एंड उस पर ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो था, उसका लिंक मैं आपको यहाँ पे अटैच कर दूंगा, सो वो भी आप देख लेना। And that was the city ride review of this motorcycle. हालांकि वो जो बाइक था that was anniversary edition, यानी जो मोटो जीपी वाली, बट इनमें और एनिवर्सरी वाले एडिशन में सिर्फ पेंट स्कीम का ही डिफरेंस है एंड उतना कुछ खास डिफरेंस है नहीं। बाकी एक और बार इसकी ब्रेकिंग थोड़ा टेस्ट कर लेते हैं। तो फ्रंट की बाइट थोड़ी सी सॉफ्ट है अगर मैं इसको KTM वगैरह से कंपेयर करूँगा, बट उतनी भी सॉफ्ट नहीं है। So it's a good bite and suspension भी काफ़ी रेस्पॉन्सिव है। पहले जो जिक्सर आती थी ना उसमें सस्पेंशन काफ़ी सॉफ्ट थे एंड अभी मैं देख रहा हूँ कि थोड़ा सा इसमें फीडबैक दे दिया है, so that's a good thing. बाकी इस बाइक की अगर प्राइस की मैं बात करूँ तो ये बाइक अभी ऑलमोस्ट आ रही है 2,49,000 ऑन रोड कोलकाता। एंड इसकी जो एक और कलर है यानी मोटो जीपी, वो आती है 2,50,000, यानी जस्ट 1,000 का डिफरेंस है मान के चलो। एंड बाकी यहाँ पे देख सकते हो अभी डायमंड कट अलॉयज मिलते हैं, so this is also looking good. बाकी 6 स्पीड गियर बॉक्स इसमें भी मिल जाता है। एंड इसकी जो राइवल है ना that is KTM RC 200 right now. And ऐसा क्यों? Because जो प्राइस पॉइंट, जिस प्राइस पॉइंट में आ रही है उस प्राइस पॉइंट में आप लोगों को, यानी उससे भी एक्चुअली थोड़ा सा ज़्यादा, because RC 200 यहाँ पे ऑलमोस्ट 2,57,000 ऑन रोड आती है एंड ये आती है 2,50,000 ऑन रोड। एंड उसमें आप लोगों को फीचर्स वाइज उतना ज़्यादा कुछ ऑफर नहीं होता। सुपर मोटो मोड हालांकि मिलता है, बट यहाँ पे देख सकते हो आप लोग ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिलता है। सो अगर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपका प्रायोरिटी हो तो आप ये वाला बाइक परचेस कर सकते हो। उससे कम में आ रही है, उससे ज़्यादा पावरफुल है ऑब्वियसली। 26.5 PS का पावर जनरेट करती है एंड 22.2 न्यूटन मीटर का टॉर्क। सो ऑब्वियसली उससे ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करती है, उससे ज़्यादा टॉर्की इंजन है। लो एंड SOHC engine का अच्छा रहता है एंड हालांकि उससे टॉप एंड इसका सेक्रीफाइस नहीं हुआ है। टॉप एंड इसकी to be very honest RC 200 से हमेशा से ज़्यादा थी, ज़्यादा है एंड आगे रहेगी कि नहीं नहीं पता, बट अभी के लिए टॉप एंड में ये ज़्यादा जाती है RC 200 से। Then ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करती है, फीचर्स ज़्यादा ऑफर कर रही है। एंड टैंक रेंज की अगर बात करें तो 12 लीटर की टैंक आपको यहाँ मिलती है एंड वहाँ पे ऑलमोस्ट 13.5 यानी 13.7 की वहाँ पे मिलती है। But to be very honest 12 litre का टैंक is decent. इसमें भी आप टूर वूर लगा लोगे, सब कुछ बढ़िया से कर लोगे। साड़ी गार्ड आपको यहाँ पे मिल जाता है एंड पीछे हालांकि यहाँ पे हैलोजन वगैरह मिलता है। तो ये सब चीज़ें थोड़ा सा चेंज करना चाहिए था सुजुकी को, यहाँ पे LED देना चाहिए था। एंड एक और चीज़ मैंने देखा कि यहाँ पे जो ये जगह छोड़ के रखा है ना, यहाँ पे एक रेडियम टाइप का कुछ दे सकते थे। हालांकि आपको एक्सेसरीज़ में व्हील्स में रेडियम आ जाता है, बट अभी फ़िलहाल के लिए यही सब कुछ चीज़ें हैं जो आपको मिलता है। बाकी आप लोगों को मैंने इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल ठीक से नहीं दिखाया। सो यहाँ पे आप लोग क्या क्या मिल जाता है एक बार आपको टॉगल करके दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आपको मोड एंड सेलेक्ट के दो बटन मिल जाते हैं। सो अगर मैं इसमें सेलेक्ट में प्रेस करता हूँ तो देख सकते हो यहाँ पे बैटरी वोल्टेज दिख जाता है, किलोमीटर्स दिख जाते हैं, then trip A trip B ये सब आपको दिख जाता है, एवरेज दिख जाता है। सो रियल टाइम माइलेज आपको मिल जाता है, गियर शिफ्ट इंडिकेटर भी आता है, टाइम आता है, टैकोमीटर आपको यहाँ पे आता है। यहाँ पे ऑलमोस्ट 12,000 तक RPM दिखा रहा है। बाकी फ्यूल रीडिंग इसकी यहाँ पे दिखाती है एंड यहाँ पे देख सकते हो तो काफ़ी जगह जो है आपको खाली छोड़ के रखा है। And this is I think for those mobile connectivity, उसके लिए यहाँ पे आपको काफ़ी बड़ा एक एम्प्टी स्पेस मिल जाता है। बाकी ये जो साइज़ है इसका थोड़ा बड़ा कर सकते थे because काफ़ी क्लमजी सा लग रहा है, उतना ज़्यादा रीडेबल नहीं है। पहले से बेशक अभी इसमें ज़्यादा चीज़ें मिल रही है, बट वो ज़्यादा चीज़ें हैंडल करने के लिए ये जो साइज़ है इसको भी थोड़ा बढ़ाना चाहिए था। सो वो नहीं बढ़ाया, वो एक डिसअपॉइंटमेंट है। बाकी स्विच गियर में यहाँ पे आपको किल स्विच मिल जाता है। सो ये किल स्विच एंड यहाँ पे आपका जो पावर बटन है यानी इग्निशन, एंड इग्निशन जैसे कि मैंने आपको बताया क्लच पकड़ के इग्निशन करना है आपको। एंड यहाँ पे आपका पास मिल जाता है, यहाँ पे लो बीम हाई बीम ये मिल जाता है and this is indicator. And बाकी यहाँ पे हॉर्न आपको थोड़ा सा सुना देते हैं, हॉर्न कैसी है कैसी नहीं है। So horn is decent, horn उतनी ज़्यादा लाउड नहीं है। बाकी ये सब कुछ चीज़ें आपको मिल जाता है यहाँ पे। एंड बाकी जैसा मैंने कहा clip ons are not that aggressive and not that upright also. अभी जो न्यू जेन RC 200 आती है ना, उससे थोड़ा सा हालांकि अप है, because देख सकते हो अगर मैं बिल्कुल अपराइट बैठूँ ना तो मैं अच्छे से रीच कर पा रहा हूँ, because new gen RC 200 में भी थोड़ा सा आगे झुकना पड़ता है एंड उसमें तो यार काफ़ी झुकना पड़ता है। सो उसकी तो बात मैं छोड़ ही देता हूँ। सो यस, ये जो बाइक है ये पावरफुल भी है एंड कंफर्टेबल भी है। बाकी अगर आपका बजट 2,50,000 का हो तो आप कौन सा मोटरसाइकिल में जाना पसंद करोगे ये मुझे कमेंट में बताओ। बाकी आपको चाबी दिखाना भूल गया, सो कुछ ऐसा कन्वेंशनल चाबी मिलता है, वेव बाइट की आपको नहीं मिलता। यहाँ पे सुजुकी का एक छोटा सा एम्बेलम मिल जाता है, दिखने में अच्छा लग रहा है, बट यहाँ पे वेव बाइट की दे सकते थे।
बाकी गाइस एक और चीज़ मैं कवर करना भूल गया, इसमें आपको side stand cut off sensor मिलता है। सो अगर मैं इसको स्टैंड पे रख के देख सकते हो, सो गाड़ी बंद हो गई, देख सकते हो। So side stand cut off sensor आपको मिल जाता है।
बाकी यहाँ पे छोटे मोटे ब्रांडिंग आपको देखने को मिल जाते हैं, Suzuki eco performance, then Suzuki oil cooling system. हालांकि ऑयल कूलिंग का ब्रांडिंग करने का क्या मतलब I don't know, but हाँ ये सब कुछ चीज़ें आपको मिल जाते हैं। एंड जो सबसे इसकी बेस्ट लुकिंग बाइक है that is the MotoGP edition. MotoGP यानी जो एनिवर्सरी एडिशन है, एक ग्रे यानी सिल्वर एंड ब्लू कलर में।
एंड जो एकदम ब्लू में आती थी वो अभी डिसकंटिन्यू हो चुकी है। सो अभी आपको यही दो ऑप्शंस मिलते हैं, यानी एनिवर्सरी एंड ये जो इसकी बेस वेरिएंट। एंड बाकी बेस वेरिएंट भी ऐसे दो कलर आते हैं, एक अभी ब्लू वाली आती है यानी एकदम मैट डार्क ब्लू, एंड और एक ये अभी मैट ब्लैक आती है। सो ये दो कलर ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। बाकी I think इस बाइक के बारे में उतना कुछ बताने को है नहीं, because obviously इस बाइक में उतना कुछ अपडेट भी है नहीं। मिरर्स मुझे उतने अच्छे नहीं लगे, मिरर्स काफ़ी मतलब क्या बोलूँ, देख सकते हो क्वालिटी यहाँ पे थोड़ा सा बेटर कर सकता था, थोड़ा सा इंप्रूव कर सकता था Suzuki. Engine is good, engine is powerful, engine is refined. And बाकी बिफोर एंडिंग this video मैं अभी आया था Animesh Suzuki, this is at VIP road. And अगर आप सुजुकी से रिलेटेड कोई भी बाइक देखना चाहते हो या अपना टेस्ट राइड बुक करना चाहते हो, बाइक बुक करना चाहते हो, so you can contact details मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बाकी I think that's it from the video. Video पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो do subscribe. बाकी इंस्टाग्राम है डेली चारों को फॉलो कर सकते हो। मिलते हैं एक और वीडियो को व्लॉग में, तब तक राइड हार्ड राइड सेफ। जय हिंद, वंदे मातरम।